हेलो दोस्तों, वेलकम। और इस वीडियो में हम बहुपद प्रश्नावली दो दशमलव दो का सेकंड क्वेश्चन करेंगे। तो देखो क्वेश्चन इस तरह से है, हमारे पास चार बहुपद दिए हैं, दो ये हैं, दो मैं अभी आगे लिखूंगा। इन पर हमें जीरो पे, वन पे और दो पे इन बहुपदों का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो मैं शुरू करता हूं इससे। देखो पी वाई ये है, जब हम लिखेंगे पी जीरो, इसका मतलब वाई की जगह पे जीरो रखना है। तो जब आप वाई की जगह पे जीरो रखते हैं तो जीरो स्क्वायर होता है माइनस जीरो प्लस वन, तो जीरो का स्क्वायर तो जीरो होता है, माइनस जीरो प्लस वन, तो ये क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। इसका आंसर वन आ गया है। अब हम लिखें, निकालेंगे पी वन। तो जब वन निकालेंगे तो देखो y की जगह पे वन रखना है, तो यहाँ पे y की जगह पे हमें क्या रखना है, one, one square minus one plus one, तो वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस वन प्लस वन, ये वन से वन कट जाता है, ठीक है, प्लस माइनस दोनों सेम है, तो ये आंसर वन आ गया है। अब हम निकालेंगे दो पे, तो देखो अब हमें क्या करना है, y की जगह पे दो रखना है, तो यहाँ पे y की जगह पे दो आएगा, तो दो का स्क्वायर माइनस दो प्लस वन, तो दो का स्क्वायर होता है चार, माइनस दो प्लस वन। देखो चार में अगर आप एक प्लस करते हो, देखो इस स्टेज पे आप जब कंफ्यूज ना हो तो आप हमेशा याद रखना प्लस प्लस वालों को हम अलग प्लस करते हैं, तो प्लस प्लस का ये फाइव हो गया, और माइनस माइनस वालों को अलग हिसाब होता है, तो ये टोटल थ्री आ गया है। तो आंसर ये है, ठीक है ना, one one and three, understand. अब हमारे पास ये दूसरा वाला बहुपद है और इसमें भी हमें ऐसे ही मान ज्ञात करने हैं। पी टी गिवन है, अब हम जब पी जीरो निकालेंगे यानी टी की जगह पे हमें जीरो रखना है, तो जहां जहां टी दिख रहा है वहां वहां पे जीरो रख दो। ये रखा हमने जीरो, ये भी जीरो रखा और ये ये जीरो रख दिया, ठीक है। जहां पे टी रखा है वहां पे जीरो रखना है। टू प्लस जीरो प्लस, देखो जीरो में गुणा होगा, ये भी जीरो आएगा और ये भी जीरो आएगा, तो ये सारा जीरो हो गया, इसका आंसर दो आ गया है, ठीक है। अच्छा अब निकालते हैं पी वन। तो पी वन निकालना है क्योंकि हमें पी जीरो चाहिए, पी वन चाहिए, पी टू चाहिए। तो यहां पे टी की जगह पे वन रखा है, तो जहां जहां पे टी है वहां वहां पे हमें वन रखना है। तो ये हो जाएगा देखो टू प्लस वन, वन का स्क्वायर वन होता है, ठीक है, तो दो गुणा एक यानी मतलब दो ही कम दो, दो हो गया, और वन का क्यूब वन होता है, तो ये आ गया। अब यहां पे क्या करना है, देखो प्लस प्लस वाले ये तीनों हैं, तो तीनों को प्लस करोगे क्या आएगा, पांच माइनस वन, तो आंसर क्या आया, चार। समझ आ गई बात। अब पी टू देखो, यानी अब हमें टी की जगह पे टू रखना है, ठीक है ना, तो ये टू प्लस टी की जगह पे टू रखना है, प्लस टू टी की जगह पे टू रखना है, ये हो गया है। अच्छा two plus two plus two, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार आएगा और दो का क्यूब होता है आठ। यहां तक सब समझ आ गया है। तो ये होता है सॉल्व करके क्या हो जाएगा, टू प्लस टू प्लस चार दूने आठ माइनस आठ। अब देखो आठ प्लस और माइनस कट गया तो इसका आंसर चार आ गया है। तो इसका आंसर जीरो पे तो आया ये दो, एक पे आया चार और दो पे आया आठ, ये चार। ठीक है, अब हमारे पास जो तीसरा है वो है पी एक्स बराबर एक्स क्यूब, सिंपल। अब हमें निकालना है पहले पी जीरो, तो यानी यहां पे x की जगह पे जीरो पुट करो तो जीरो क्यूब यानी ये जीरो आ गया। हमें पी वन निकालना है तो अब x की जगह पे वन पुट करो तो ये वन आ गया। और पी टू निकालना है तो x की जगह पे टू पुट करो, ठीक है ना। यहाँ पे x है, x की जगह पे टू पुट किया, क्यूब अपनी जगह पे लगेगा और ये हो गया एट, तो ये आंसर आ गए हैं इसके, ठीक है ना। एंड लास्ट है पी एक्स बराबर x minus one x plus one, ठीक है। सबसे पहले हम किस पे निकालेंगे, जीरो पे निकालेंगे। तो देखो जहां पे x है वहां पे जीरो रखना है हमें। देखो जीरो में से एक गया तो माइनस वन होता है और जीरो प्लस वन होता है वन, तो गुणा करेंगे माइनस वन आएगा, ये आंसर आ गया है। किस पे, जीरो पे। अभी हमने निकालना है वन पे, तो वन पे निकालेंगे, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा one minus one, one plus one, बिल्कुल जहां पे एक्स है वहां पे वन रखना है। तो वन माइनस वन तो होता है जीरो, वन प्लस वन होता है टू और ये आंसर आ गया है जीरो, तो ये भी आंसर आ गया। अच्छा वन पे, अब हमने निकालना है दो पे, तो यहाँ पे x की जगह पे, ठीक है ना, x की जगह पे हमने टू रखा तो जहां पे x है वहां पे हम रखेंगे टू, तो two minus one and two plus one, दो में से एक गया तो एक बचता है, दो प्लस वन तीन होता है और ये आंसर थ्री आ गया। ओके, सो आई होप आपको समझ आया होगा सब कुछ। कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछना, और playlist अगर आपको और videos चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप playlist देख सकते हैं, उसमें बहुत सारे जो और भी videos हैं उनकी आपको उनके लिंक्स मिल जाएंगे। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.